Hello friends, SK fashion designer में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम angrakha style frock style kurti की cutting सीखेंगे। इस वीडियो में मैं आपको इसकी cutting बताने वाली हूँ और नेक्स्ट वीडियो जो है इसका स्टिचिंग का आएगा, तो आप नेक्स्ट वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। और आज cutting का वीडियो आएगा तो cutting अगर आप प्रॉपर तरीके से सीख लोगे तो स्टिचिंग भी आपको बहुत ही अच्छे से आ जाएगी। तो मेन इसका cutting का होता है कि कैसे हमने angrakha style kurti की cutting करनी है। प्रॉपर तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाली हूँ। तो और ये इसके साथ मैंने प्लाजो बनाया है खुला और बहुत ही प्यारी सी ये मैंने ड्रेस बनाई है। तो तो गर्मी में जो है ना ऐसी ड्रेस जो है बहुत ही कंफर्टेबल रहती है। तो ये मैंने फैब्रिक, कॉटन फैब्रिक लिया है, ये इसी का आज हम ये angrakha style की कुर्ती कट करेंगे। और ये जो है बॉटम फैब्रिक है, इसका मैंने प्लाजो बनाया है, इसका भी यूज़ करेंगे बीच इसमें ऊपर चोली में। तो आइए cutting सीखते हैं। cutting आप अच्छे से देख लीजिएगा, फिर अगला वीडियो जो है स्टिचिंग का आएगा, नहीं तो वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाता है। अगर मैं इकट्ठा वीडियो डालूंगी ना तो बड़ा हो जाएगा वीडियो काफ़ी, फिर आपको अच्छे से समझ नहीं आएगा। तो cutting का वीडियो मैंने अलग से बनाया है और स्टिचिंग का वीडियो जो है कल आएगा। तो ये देखिए, ये जो हमारा फैब्रिक है इसको हमने पहले चौड़ाई में फ़ोल्ड कर लेना है। चौड़ाई में मैंने इसको फ़ोल्ड कर लिया है। जितनी आपको ऊपर से चोली की लेंथ चाहिए तो मैं सिक्सटीन इंच रखूँगी। ये देखिए सोलह इंच पे एक निशान लगा लिया। सोलह इंच पे एक निशान लगाते हुए फोर फोल्ड कर लेना है हमने। ये देखिए, ये देखो ऐसे हमने फोर फोल्ड कर लेना है, ठीक है। तो ये सोलह इंच का हमने आगे वाला और पीछे वाला दोनों जो है चोली पार्ट हमने कट करना है। तो ये सोलह इंच आ रहा है, सोलह इंच को मैं इसको कट कर लेती हूँ। ये देखिए, अब हमने क्या करना है, जितना हमें बस्ट का नाप है, ये देखिए ऐसे कपड़े को फैला लेना है। ऐसे हमने कपड़ा वेस्ट नहीं करना, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से cutting करोगे तो कपड़ा भी आपका बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। तो ऐसे करके देखो हमने रखना है। जितना आपका बस्ट का नाप है उसमें दो इंच मार्जिन के लिए रख लीजिए और उतना कपड़ा आप जो है लंबाई में कट कर लीजिए इसको सारा। तो अभी मैं देख लेती हूँ, मुझे बारह इंच चाहिए। ये देखो, तो अब जो ये साइड से कपड़ा निकल गया ना, इसमें से मेरी बाजू निकल जाएगी बहुत ही आसानी से। तो ऐसे कपड़ा आपका पूरा हो जाएगा बिल्कुल। अब आपने फोल्ड फोल्ड करके इसको रखना है। ये देखिए जॉइंट वाली साइड जो है मेरी साइड को है।
नीचे से हम इसको अलग कर देंगे। बैक वाला पार्ट जो है मैंने थोड़ा सा बढ़ा के रखा है ताकि हमारा गला कभी भी बैक पीछे को ना जाए। तो इस बात को मैं हर वीडियो में आपके, आपको बताती हूँ कि बैक वाला पार्ट आपने आधा पौना इंच जो है बढ़ा के रखना है। अब मैं तीरे का निशान लगाऊँगी तो तीरा मैं रखूँगी सेवन इंच। सेवन इंच पे एक निशान लगा लिया। आर्म होल भी मैंने सेवन इंच ही रखा है। अब यहाँ से लगाऊँगी बस्ट का चौथा प्लस दो इंच मार्जिन के लिए। अब नीचे सेम तरीके से कमर पे भी कमर का चौथा प्लस दो इंच मार्जिन के लिए। अब ये देखिए ऐसे मिला लेंगे। यहाँ से ऊपर से हल्की सी गुलाई करके फिर हम लाइन लगाएँगे। अब नीचे से मैंने एक इंच पे एक निशान लगा के ये देखिए ऐसे करके हमने यहाँ के गोलाई लगानी है। अब यहाँ पे डेढ़ इंच पे एक मार्क करके गोलाई लगा लूँगी और एक इंच बैक को फ्रंट वाली साइड को बैक करके ये देखिए ऐसे तिरछी लाइन लगाते हुए फ्रंट वाली गोलाई भी लगा लेंगे। ये हमारी फ्रंट वाली गोलाई होगी। तीन इंच गला रख के और एक इंच आधा या एक इंच आपने शोल्डर डाउन कर लेना है। सॉरी, आधा या पौना इंच आपने शोल्डर को डाउन कर लेना है। ये देखिए ऐसे। तो बैक वाला आपको दिख रहा है ना, आधा इंच मैंने बढ़ा के रखा है बैक वाला। अब इसकी cutting कर लेते हैं। तो ये हमारी अपर पार्ट की cutting हो गई। अब नीचे से हमने ये देखिए जो निशान लगाया था, यहाँ से हमने हल्की सी गुलाई दे लेनी है, ठीक है। तो ये हमारा बैक वाला और फ्रंट वाला दोनों पार्ट जो है हमने कट कर लिए हैं। अब फ्रंट वाला और बैक वाला दोनों मैं अलग कर लेती हूँ। बैक को एक साइड पे रख लेते हैं, फ्रंट वाला उठाती हूँ। तो ये कपड़ा हमें चाहिए, इसका मैं यूज़ करूँगी इसमें। तो ये देखिए कैसे अब हमने इसके ऊपर जो angrakha style की cutting करनी है, कैसे करेंगे चोली की cutting. पहले फ्रंट वाली जो cutting मैंने इसमें दी है फ्रंट वाली, इसको मैंने निकाल लिया। आप चाहो तो बाद में भी cutting कर सकते हो, लेकिन मैंने पहले ही कर लिया, पहले भी कर सकते हो। अब देख लेती हूँ किस साइड को ये कपड़ा आएगा मेरा, कि प्लाज़ो में से बचा है बचा है ये कपड़ा। तो प्लाज़ो भी जो है ना इसका, जैसे मैंने बनाया है, कभी भी बीच में से उठता नहीं है। अगर आप सीखना चाहते हो तो मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं प्लाज़ो का वीडियो भी ज़रूर बना दूँगी। अब ये देखिए पूरा बराबर करके जितना ये पार्ट हमारा है ना फ्रंट वाला, इतना ही हमें एक पीस और चाहिए चोली के लिए। जो आप अलग तरह का कपड़ा लगाओगे ना, वो भी आपने ऐसे ही कट कर लेना है। इसको फ्रंट वाले पार्ट को ऊपर रखते हुए सेम पूरे नाप का इतना ही आपने कट कर लेना है। ये देखिए, तो अब आगे आपको बताती हूँ कैसे इसकी cutting करनी है, ठीक है।
तो cutting आप ध्यान से देख लीजिएगा और स्टिचिंग का वीडियो ज़रूर देखिएगा, तभी आपको, अगर आपको स्टिचिंग सीख रहे हो, आपको पता नहीं लगता तो स्टिचिंग का वीडियो ज़रूर देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा इसकी स्टिचिंग कैसे करनी है। सेंटर में मैंने एक कट लगा लिया है। ये देखिए, ऐसे बराबर रखते हुए सेंटर में मैंने एक निशान लगा लिया है ताकि सेंटर का हमें बिल्कुल पता चल सके। अब यहाँ से मैंने तीन इंच ब्रॉड नेक रखा है, तीन इंच पे एक निशान लगाया है और गला जो है डीप रखना है आपने साढ़े सात इंच। यहाँ पे भी एक कट लगा लेंगे सेंटर पॉइंट का। तो पहले इसका ये देखिए, ऐसे बराबर रखते हुए पूरा प्रॉपर तरीके से बराबर हमारा आगे वाला और दोनों पीस जो है बराबर आगे हैं। तो अब हम गले की cutting कर लेते हैं। साढ़े सात इंच मैंने डीप रखा है और ब्रॉड जो है तीन इंच रखा है। ऐसे ये देखिए निशान लगाते हुए गले की हमने cutting कर देनी है। ये देखिए तो ये हमने गले की cutting कर ली है। अब देखिए आगे हमने इसको कैसे रखना है।
ਨਾਨੀ ਗੇਟ ਖੋਲ ਦੇ। ਦੀਦੀ ਕਿੱਥੇ ਆ? ਤੋਲੀਆ ਦੇ ਕੇ ਗਈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਉਧਰ ਹੋ ਜਾ, ਚਿੱਕੜ ਨਾ ਕਰ।
ये देखिए पूरा बराबर हमारा ये दोनों पीस जो हैं पूरे बराबर आने चाहिए। अब इसका सेंटर निकालेंगे, जितना भी ये तीरा यहाँ से हमारा आ रहा है ऊपर से, इसका सेंटर निकाल के एक सीधी लाइन लगा लेंगे यहाँ पे। ये देखिए यहाँ से हमने एक सीधी लाइन लगानी है। ये हमने एक सीधी लाइन लगा ली है, ये देखो नीचे तक। अब ये देखिए यहाँ से, ये देखिए ऐसे नीचे को जो लाइन लगाई है ना, उस लाइन के पास ही हमने ये गुलाई को नीचे को लेकर आना है, जो हमने ऊपर से एक लाइन लगाई है। अब हम इसको कट कर लेते हैं।
नीचे वाला पार्ट हमने कट नहीं करना, अपर पार्ट की ही cutting करनी है। ये देखिए, ऐसे करके गले के साथ मिलाते हुए ऐसे हमने ये देखिए इसको कट कर लेना है। अब पूरा इसको बराबर रखते हुए बैक, ये जो हमारा वाइट वाला पीस है, इसकी भी हमने गले की cutting कर लेनी है। यहाँ तक गले की cutting करते हुए, और इसको हमने यहाँ से ऊपर से जहाँ पे बस्ट लाइन आती है ना, ढाई या तीन इंच पे निशान लगाते हुए आपने ये देखिए यहाँ पे निशान लगा के फिर जो ये नीचे वाले पीस का जो गला है ये देखिए वहाँ पर हम लेकर जाएंगे इसको, यहाँ पर हम मिला देंगे। ये देखिए ऐसे हमने इसकी cutting कर ली। तो ये नीचे वाले ये दोनों पीस जो हैं हमारे फ्रंट वाले cutting हो चुकी है। ये देखिए ऐसे इसकी cutting करनी है हमने बिल्कुल प्रॉपर तरीके से। ये देखो अब इसको फोल्ड करते हुए ना हमने इसका सेंटर निकाल लेना है, ताकि जब भी हम स्टिच करेंगे तो हमें इस सेंटर की कोई दिक्कत ना हो। ऐसे बराबर रख के ना जब भी हमने तय लगानी है तो सेंटर पे हमने एक कट लगा लेना है, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से बराबर करके सेंटर पे कट लगा लेंगे। ये देखिए, ताकि हमें पता चल जाए कि इसका सेंटर कहाँ पे है। बिल्कुल प्रॉपर तरीके से हमने यहाँ पे निशान लगा लिया। तो ये अपर पार्ट की cutting हमारी जो है हो चुकी है। अब नीचे वाला पार्ट हम लेंगे तो फोर फोल्ड करके मैंने रखा है। जितनी आपको कुर्ती की लंबाई चाहिए ऊपर से सोलह इंच माइनस करके, और जो ये बॉटम स्कर्ट वाला पीस है उसमें दो इंच प्लस कर लीजिए जितनी भी लंबाई चाहिए। और चार पीस हमने ये देखिए कट कर लेने हैं। इसको अलग अलग कर लेती हूँ। जितनी भी आपको लेंथ चाहिए उतना आप स्कर्ट एरिया ले लीजिए, उसमें दो इंच मार्जिन के लिए प्लस कर दे दी कर लीजिए। और ये हो गई हमारे ऊपर की सारी cutting. अब बाजू का देखिए कपड़ा बचा है जो कि उसमें से बचा था ना साइड में से, तो ये मैं बाजू की cutting कर लूँगी। बाजू हम बिल्कुल सिंपल सी बनाएंगे। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही। तो स्टिचिंग वाला वीडियो आप ज़रूर देखिएगा।